प्लानेट पॉलीवूड वहां सलमान ने बातों ही बातों में कहा कि इस साल 18th November को वो रचा लेंगे यूलिया के साथ शादी सलमान ने ये डेट इसलिए चुनी क्योंकि उनके पेरंस सलीम खान और सलमा खान की भी इसी डेट को हुई थी शादी वैसे ये पहली बार नहीं था जब सलमान ने यू शादी करने की बात कही हो इससे पहले भी एक बुक लॉंच पर सलमान ने मजाक मजाक में 18th November को शादी करने की बात कही थी 18th November, 18th November ये कुछ 20-25 November से चल रहा है 18 November होगा लेकि पता निए कौन से साल में होगा लेकिन होगा दो पार्टी में मौजूद सूत्रों के मुताबिक सलमान यूलिया की शादी का ये अफैर होगा बहुत ही स्मॉल और सिर्फ 15-20 क्लोज लोग ही होंगे मौजूद पर ये बात गले नहीं उतरती कि सलमान की शादी हो और उसमें सिर्फ 15-20 लोग ही रहे मौजूद सलमान का जिस तरह का ना सिर्फ स्टार्स के साथ बलकि कई पस्नालिटीज के साथ रैपो है उससे इस बात पर यकीन करना मुश्किल है कि सलमान की शादी होगी एक स्मॉल अफेर इसके अलावा सलमान का रियालिटी शो भी मिड उक्टोबर में हो रहा है शुरू जो करीब 3 महने से ज्यादा चलेगा ऐसे में सलमान अपनी शादी के लिए वक्त निकाल पाएंगे इस पर डावट ही है यूलिया का वीजा भी नवेंबर में हो रहा है एकस्पायर ऐसे में उन्हें रोमेनिया जाना पड़ेगा वापस और अगर वो इमिजिटली वीजा के लिए री अप्लाई भी करती हैं तो मुंबाइ